स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम Ncert Class 10 Kshitij हिन्दी के अध्याय 3 सवैया कवित्त के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से प्रश्न और उसके उत्तर क्या होंगे। इसमें पहला प्रश्न है, कवि ने श्री ब्रजदुल्हा किसके लिए प्रयुक्त किया है और उन्हें संसार रूपी मंदिर का दीपक क्यों कहा है? इसका उत्तर है, कवि ने श्री ब्रजदुल्हा श्री कृष्ण के लिए प्रयुक्त किया है। कवि ने उन्हें संसार रूपी मंदिर का दीपक इसलिए कहा है क्योंकि जिस प्रकार एक दीपक मंदिर में प्रकाश एवं पवित्रता का सूचक है, उसी प्रकार श्री कृष्ण भी संसार रूपी मंदिर में ईश्वरीय आभा का प्रकाश एवं पवित्रता का संचार करते हैं। उन्हीं से यह संसार प्रकाशित है। अगला प्रश्न है, पहले सवैये में उन पंक्तियों को छांटकर लिखिए जिसमें अनुप्रास और रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। इसका उत्तर है अनुप्रास अलंकार। कटी किंकिनी कै मधुर धुनि की मधुराई में का वर्ण की एक से अधिक बार आवृत्ति हुई है, इसलिए यहाँ अनुप्रास अलंकार है। दूसरा, सांवरे अंग लसे पटपीट हिये हुलसे बनमाल सुहाई, इस पंक्ति में पा और हा वर्ण की एक से अधिक बार आवृत्ति हुई है, इसलिए यहाँ अनुप्रास अलंकार है। रूपक अलंकार, मंद हंसी मुखचंद जुन्हाई, इस पंक्ति में श्री कृष्ण के मुख की समानता चंद्रमा से की गई है, इसलिए यहाँ रूपक अलंकार है। और दूसरा, जय जग मंदिर दीपक सुंदर, इस पंक्ति में संसार की समानता मंदिर से की गई है, इसलिए यहाँ रूपक अलंकार है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों का काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। पायनी नुपुर मंजू बजे कटी कंकिनी कै धुनि की मधुराई, सांवरे अंग लसे पटपीट ये हुलसे बनमाल सहाई। इसका उत्तर है, इन पंक्तियों में कृष्ण के अंगों एवं आभूषणों की अभूतपूर्व सुंदरता का चित्रण किया गया है। कृष्ण के पैरों की पायल से मधुर ध्वनि बज रही है। कमर में बंधी करधनी की ध्वनि में भी मधुरता है। कृष्ण के सांवले शरीर पर पीले रंग का वस्त्र सुशोभित हो रहा है। उनके गले में विराजमान सुंदर बनमाला की सुंदरता भी अद्भुत है। इन पंक्तियों में शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है, जो इसे कोमल और मधुर बनाता है। कटी किंकिनी पटपीट हिये हुलसे में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। पंक्तियों में लयात्मकता और संगीतात्मकता है। तत्सम शब्दों का सुंदर प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, दूसरे कवित्त के आधार पर स्पष्ट करें कि ऋतुराज बसंत के बाल रूप का वर्णन परंपरागत बसंत वर्णन से किस प्रकार भिन्न है।
इसका उत्तर है, वसंत के परंपरागत वर्णन में कवि चारों ओर हरियाली, मौसम की अद्भुत छटा, फूलों का खिलना, शीतल हवाओं को बहना, झूले झूलना, नायक नायिकाओं का मेल मिलाप आदि को दर्शाते हैं। परंतु देवदत्त जी ने दूसरे कवित्त में ऋतुराज बसंत को कामदेव का पुत्र मानकर एक बालक के रूप में चित्रित किया है। उनके साथ प्रकृति वह सब करती है जैसा एक नन्हे शिशु के साथ किया जाता है। प्रकृति उन्हें वृक्षों का पलना, पत्तों की सैया, फूलों का वस्त्र, वायु द्वारा झूला झुलाना, मोर, तोते और कोयल द्वारा मनोरंजन करते दिखाया गया है। अगला प्रश्न है, प्राथी जगावत गुलाब चटकारी दे, इस पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर है, प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि ने बालक बसंत का प्रकृति के द्वारा लालन पालन करते दर्शाया है। वसंत पेड़ की डाल रूपी पालने में, सो, में सोया हुआ है। सुबह प्रातःकाल होने पर उसे गुलाब का फूल चुटकी बजाकर जगा रहा है। तात्पर्य यह है कि बसंत में चारों प्रातः ही चारों ओर गुलाब खिल जाते हैं। अगला प्रश्न है, चांदनी रात की सुंदरता को कवि ने किन किन रूपों में देखा है? इसका उत्तर है, कवि देव आकाश में चांदनी रात की सुंदरता को निम्नलिखित रूप में देखते हैं। पूर्णिमा की रात में धरती और आकाश में चांदनी की आभा इस तरह फैलती है जैसे स्फटिक क्रिस्टल नामक शिला से निकलने वाली दूधिया रोशनी संसार रूपी मंदिर को प्रकाशित कर रही हो। देव की नजरें जहां तक जाती है उन्हें वहां तक बस चांदनी ही चांदनी नजर आती है। ऐसा प्रतीत होता है मानो धरती पर दही का समुद्र हिलोरे ले रहा हो। देवदत्त के अनुसार चांदनी रूपी दही का समंदर समस्त आकाश में उमड़ता उमड़ता हुआ सा नजर आ रहा है। धरती पर फैली चांदनी की रंगत फर्श पर फैले दूध के झाग के समान उज्जवल है तथा उसकी स्वच्छता और स्पष्टता दूध के बुलबुले के समान झीनी और पारदर्शी है। कवि देव जब चांदनी रात में आकाश को निहारते हैं तो उन्हें ऐसा भ्रम होता है मानो तारे नायिका का वेश धारण कर अपनी सुंदरता की आभा को समस्त आकाश में बिखेर रहे हैं। अगला प्रश्न है, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लागत चंद, इस पंक्ति का भाव स्पष्ट करते हुए बताएं कि इनमें कौन सा अलंकार है। इसका उत्तर है, कवि को आकाश में चमकता हुआ चंद्रमा उन्हें प्यारी राधिका के प्रतिबिंब के समान प्रतीत हो रहा है। यहाँ राधा को चांद से श्रेष्ठ बताया गया है और चांद केवल उनका परछाई मात्र है, इसलिए यहाँ व्यतिरेक अलंकार है, उसमा उपमा अलंकार नहीं है। अगला प्रश्न है, तीसरे कविता के आधार पर बताइए कि कवि ने चांदनी रात की उज्ज्वलता का वर्णन करने के लिए किन किन उपमानों का प्रयोग किया है। इसका उत्तर है, कवि ने चांदनी रात की उज्ज्वलता का वर्णन करने के लिए स्फटिक शिला से बने मंदिर का, दही के समुद्र का, दूध के झाग का, मोतियों की चमक का और दर्पण की स्वच्छता आदि उपमानों का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न है, पठित कविताओं के आधार पर कवि देव की काव्यगत विशेषताएं बताइए। इसका उत्तर है, रीतिकालीन कवियों में देव को अत्यंत प्रतिभाशाली कवि माना जाता है। देव की काव्यगत विशेषताएं निम्नलिखित हैं। देवव्रत दे, देवदत्त ब्रज भाषा के सिद्धस्थ कवि हैं।
कवित एवं सवैया में छंद का प्रयोग किया गया है। भाषा मधुर एवं कोमल है। देवदत्त ने प्रकृति चित्रण को विशेष महत्व दिया है। देव, अनुप्रास, उपमा, रूपक आदि अलंकारों का सहज स्वाभाविक प्रयोग करते हैं। देव की प्रकृति वर्णन में अपारंपरिकता है। उदाहरण के लिए उन्होंने अपने दूसरे कवित्त में सारी परंपराओं को तोड़कर बसंत को नायक के रूप में ना दर्शाकर शिशु के रूप में चित्रित किया है। आपको वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।